Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आप सभी कैंडिडेट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because काफ़ी दिन से कैंडिडेट के कमेंट्स देखने को मिल रहे थे कि मैम कितनी तारीख से हम अप्लाई कर पाएंगे रेलवे की लेटेस्ट वैकेंसी के लिए। तो फाइनली आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ मैं यहाँ पर लेकर आ चुकी हूँ। यहाँ पर आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे, मेल एंड फीमेल दोनों ही। मोस्ट अवेटेड वैकेंसीज के बारे में हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। कौन कौन से कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है, कैसे आपको अप्लाई करना होगा, क्या क्या एलिजिबिलिटी है जो यहाँ पे मांगी गई है, हर चीज़ को आपको डिटेल में यहाँ पे समझाने वाली हूँ। सबसे पहले आपको बताना चाहती हूँ रेलवे की जो वैकेंसीज है इंडियन रेलवे की तरफ से है। आप जहाँ पे ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही अलग अलग वैकेंसीज के लिए, जहाँ पे tenth pass, twelfth pass, graduate की अलग वैकेंसीज है, पोस्ट ग्रेजुएट की अलग है, डिप्लोमा और आईटीआई की अलग वैकेंसीज है। तो हर एक नोटिफिकेशन आपको डिटेल में समझाने वाली हूँ, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, सारी चीज़ों को डिटेल में यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक आपने जरूर देखना है because video का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है और एज रिलैक्सेशन भी आपको इन वैकेंसीज के लिए बहुत ही बढ़िया मिलने वाला है। तो आपको हर चीज़ मैं डिटेल में समझाने वाली हूँ। आपने सबसे पहले देखिए वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना है अगर आप इसी तरीके से चाहते हैं रेलवे का कोई भी नोटिफिकेशन आता है उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। इसी के साथ इन्फॉर्मेशन सबसे पहले लेने के लिए चाहे रेलवे की वैकेंसीज हो, एसएससी, बैंक या किसी अदर डिपार्टमेंट की, उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले लेना चाहते हैं और अपने फ्रेंड से पहले आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। सबसे पहले सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है ताकि इसके बाद जो चैनल पे मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो आपने सब्सक्राइब जरूर करना है। इसी के साथ बताना चाहती हूँ, इसके अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज है जो आउट कर दी गई है अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज। उन वैकेंसीज को आप चेक कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, सीधा बात करेंगे रेलवे की लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के लिए आपको किन किस तरीके से यहाँ पे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, कब से आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। Because ये हर एक क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज है तो आप में से हंड्रेड एंड वन परसेंट कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए हम चलते हैं पहले नोटिफिकेशन पर। आप हमारी ऑफिशियल साइट को स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसको आपने सीधा गूगल पे टाइप करना है, आपको पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी। जितनी भी रिसेंट वैकेंसी है चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, सीधा चलते हैं हम सबसे पहले नोटिफिकेशन पर। सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम सबसे पहले आ चुके हैं पहले नोटिफिकेशन पर जो कि इंडियन रेलवे की लेटेस्ट वैकेंसीज हैं, जहाँ पे ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही। अप्लाई सिर्फ और सिर्फ आपको ऑनलाइन ही करना है।
आपको पता है रेलवे की ये जो सारी वैकेंसीज थी ये मोस्ट अवेटेड वैकेंसीज थी और मैंने आपको बताया था ये वैकेंसीज हंड्रेड परसेंट आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो नोटिफिकेशन हम डिस्कस कर रहे हैं वो है आपका रेलवे टीटीई का, मतलब ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर का। बहुत सारे कैंडिडेट के कितने दिन से कमेंट्स आ रहे थे कि मैम कितनी तारीख को हम इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ डिटेल में समझा रही हूँ। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना है। इस नोटिफिकेशन में देखिए आपको बताना चाहती हूँ, टीटीई के साथ साथ आप टीसी मतलब टिकट कलेक्टर के लिए, इवन गुड्स कार्ड के लिए भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, चाहे तीनों वैकेंसीज के लिए ही बात करें। एज लिमिट इसके लिए मिनिमम एटीन, मैक्सिमम थर्टी है, प्लस रिलैक्सेशन आपको मिल रहा है। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग बताया रिलैक्सेशन आपको बहुत ही बढ़िया यहाँ मिल रहा है। जहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल का यहाँ पे रिलैक्सेशन है, एससी एसटी के लिए पाँच साल का है, एक्स सर्विसमैन और जो अदर रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए अलग से रिलैक्सेशन आपको मिल रहा है। इसके लिए अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें, tenth twelfth diploma candidate eligible apply कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी डेफिनेटली एप्लीकेबल है, जहाँ पे अनरिजर्व के लिए फाइव हंड्रेड है, S C S T female others के लिए रिफंडेबल है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ, यहाँ पे हम तीन से चार नोटिफिकेशन जो कवर कर रहे हैं ना, यहाँ पे फ़ी सबके लिए सेम है, ठीक है। तो फ़ी मैं बार बार आपको नहीं बताऊंगी, हर एक नोटिफिकेशन के लिए सेम है और हर एक नोटिफिकेशन के लिए आपको रिफंडेबल रहेगी, ठीक है। जब आप अपना एग्जाम दे देंगे उसके बाद आपको ये रिफंड हो जाती है। अब इसके लिए यहाँ पे टीटी के लिए एग्जाम पैटर्न के लिए अगर यहाँ पे हम बात करें, two hundred question two hundred marks के यहाँ पे रहने वाले हैं। जहाँ पे सबसे पहले आप देख पा रहे हैं अर्थमेटिक्स से रिलेटेड फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स की, ठीक है। General awareness, intelligence, technical ability, reasoning से रिलेटेड आपके ये रहने वाले हैं। पांच सब्जेक्ट है, पांचों सब्जेक्ट के फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स के रहेंगे, तो ये आपके two hundred question two hundred marks के हो जाते हैं। यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, टू एन आवर का आपके पास टाइमिंग यहाँ पे रहेगी अटैम्प्ट करने के लिए, मतलब वन ट्वेंटी मिनट आपके पास रहेंगे, लेकिन आपको ध्यान से अटैम्प्ट करना है क्योंकि यहाँ पे वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग भी है। और अगर आपका ड्रीम है, ठीक है, रेलवे में as a T C, T T या गुड्स कार्ड ज्वाइन करने का, और काफ़ी सालों के बाद ये वैकेंसीज हैं, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप अपना एग्जाम अटैम्प्ट कर रहे हैं आपको उसी क्वेश्चन को पहले अटैम्प्ट करना है जहाँ पे आपको one hundred one percent sure है कि इसका यही आंसर है। अगर गलत अटैम्प्ट करेंगे वो आपके लिए सही नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है। अगर आपको यहाँ पे थोड़ा सा भी डाउट है उसको बाद के लिए रख लेना, टाइम भी खराब मत करना और गलत भी मत करना, ठीक है। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। और यहाँ पे अगर बात करें सीबीटी एग्जाम आपका जो हो रहा है उसके बाद आपका फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बेसिस पे आपकी फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे हो रही है, ठीक है। जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया है, आपके नियर बाय ही आपको यहाँ जॉब लोकेशन मिल रही है। ये तो है पहला नोटिफिकेशन। अब हम चलते हैं सेकंड पर। सो, अब हम आ चुके हैं सेकंड नोटिफिकेशन पे। ये भी इंडियन रेलवे का लेटेस्ट नोटिफिकेशन जहाँ पे मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी एप्लीकेबल है, जो मैंने आपको प्रीवियस नोटिफिकेशन के बताई है सेम है जो मैंने आपको पहले भी क्लियर किया था। यहाँ पे हम बात करें लेटेस्ट वैकेंसी जो कि आपकी रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसीज है, जहाँ पे टेंथ पास की अलग वैकेंसीज है, ट्वेल्थ की अलग है, टेंथ प्लस आईटीआई की अलग है। इसके लिए भी ऑनलाइन एप्लीकेशन से इन्वाइट की जाती है, जहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करके लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं।
अब रेलवे ग्रुप डी के लिए आपको पता है कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई यहाँ पे रहने वाला है, because यहाँ पे हर कोई एलिजिबल है। तो आपको यहाँ पे पहले फोकस रहना, रहना चाहिए आपका सिलेक्शन प्रोसीजर पे, जहाँ पे सबसे पहले आपका देखिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो रहा है, उसके बाद फिजिकल टेस्ट आपका होगा, मतलब जो सीबीटी क्लियर कर लेते हैं उनको इन्वाइट किया जाएगा फिजिकल के लिए, मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाली है। यहाँ पे आपको बहुत अच्छी मौका मिलता है, आपको सैलरी के साथ साथ अदर अलाउंस और यहाँ पे आपको मौका मिलता है, आपका ओवर टाइम भी यहाँ पे लगता है, उसकी अलग आपको पे किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे सिलेक्शन की बात करें, देखिए हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के आपके यहाँ पे हैं। जनरल साइंस के twenty five question twenty five marks के, मैथ्स के twenty five question twenty five marks के, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के भी थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के, इसी तरीके से करंट अफेयर्स के ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के, मतलब हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के होंगे। मतलब नाइन्टी मिनट्स का आपके पास यहाँ टाइम रहेगा, डेढ़ घंटे का आपके पास टाइम यहाँ रहने वाला है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, age limit minimum eighteen, maximum thirty three plus आपको रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा जो अलग अलग कैटेगरी के लिए है, ठीक है, वो सेम ही रहने वाला है, जिसमें ओबीसी का तीन साल का, एससी एसटी का पाँच साल का, अदर्स का एज पर नॉर्म्स आपका रहेगा। अब चलते हैं थर्ड नोटिफिकेशन। सो नेक्स्ट हम आ चुके हैं यहाँ पे थर्ड नोटिफिकेशन पे, जो कि रेलवे का लेटेस्ट नोटिफिकेशन, जहाँ पे इसके लिए भी मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया से ऑनलाइन अप्लाई करना है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। जॉब लोकेशन आपको आपके घर के पास ही यहाँ पे मिलने वाली है। यहाँ पे वैकेंसी जो है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड मतलब आरआरबी की तरफ से ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में बात करें, एएलपी टेक्नीशियन की है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा डाउट होता है कि एएलपी टेक्नीशियन में कौन कौन सी पोजीशन के लिए वैकेंसी है, तो आपको बताना चाहती हूँ यहाँ पे जो वैकेंसीज है एएलपी के लिए, मतलब असिस्टेंट लोको पायलट के लिए, तो लोको पायलट में यहाँ पे मेल के लिए है, ठीक है, गुड्स के लिए है, पैसेंजर के लिए है। इसके अलावा शंटिंग लोको पायलट के लिए है, लोको पायलट हाई स्पीड की वैकेंसीज है, ठीक है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर मतलब एसएसई के लिए है, ट्रैफिक अप्रेंटिस की है। इसमें अगर सैलरी की बात करें मैक्सिमम भी आपकी एटी एट थाउजेंड तक जाती है, मिनिमम ट्वेंटी एट थाउजेंड, ठीक है। सिलेक्शन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आपका जो सीबीटी एग्जाम यहाँ पे होगा उसमें paper one and paper two होगा। जब आप क्वालिफाई कर लेते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, then आपका यहाँ पे मेडिकल होगा, ठीक है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। यहाँ पे अगर हम बात करें आपका एग्जाम पैटर्न, इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चंस रहने वाले हैं, जिसमें मैथ्स इंक्लूड रहेगा, जनरल इंटेलिजेंस होगा, जनरल अवेयरनेस, ठीक है, और जनरल साइंस रहेगा। इसके लिए भी एज लिमिट आपकी बिल्कुल सेम है जो मैंने आपको ग्रुप डी के लिए बताई है, minimum eighteen maximum thirty three. Application fee भी बिल्कुल सेम है। एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें, tenth, twelfth, ITI, degree and diploma है। सो अगर आपके पास सेम क्वालिफिकेशन है आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अब हम चलते हैं फोर्थ नोटिफिकेशन। सो इस वीडियो में बेसिकली हम छः नोटिफिकेशन कवर कर रहे हैं। हम फोर्थ नोटिफिकेशन पर आ चुके हैं जो कि रेलवे एसएसई जेई के लिए बहुत दिन से मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि मैम कितनी तारीख से हम यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन सी वैकेंसीज है। तो यहाँ पे ये भी नोटिफिकेशन इंडियन रेलवे की तरफ से है, जहाँ पे seventy five thousand two hundred plus vacancies है। इसके लिए भी मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कौन कौन सी है। पहले यहाँ पे देखिए जूनियर इंजीनियर मतलब जेई के लिए है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर मतलब एसएसई के लिए है। इसके अलावा यहाँ पे केमिकल एंड मेटलर्जिकल असिस्टेंट के लिए है। उसके बाद यहाँ पे डिपोट मटेरियल सुपरिटेंडेंट की वैकेंसीज है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए भी सिलेक्शन प्रोसीजर देखिए, सीबीटी जो आपका हो रहा है पेपर वन पेपर टू होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड मेडिकल होगा, उसके बेसिस पे सिलेक्शन है। सैलरी यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड से एटी फाइव थाउजेंड तक है। यहाँ पे ना जो आपका जो आपका एग्जाम पैटर्न है वो हर एक पोस्ट का बिल्कुल अलग अलग है, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। Age limit minimum eighteen maximum thirty three है। फी आपकी इसके लिए भी सेम रहने वाली है। ये तो है देखिए फोर्थ नोटिफिकेशन। अब हम चलते हैं फिफ्थ नोटिफिकेशन पे, देन आपको सिक्स्थ का भी बताने वाली हूँ। सो नेक्स्ट हम यहाँ पे आ चुके हैं आपका मोस्ट अवेटेड नोटिफिकेशन जो कि रेलवे आरपीएफ का है। आपको पता है इसके लिए अभी लेटेस्ट जो अपडेट आया है उसके अकॉर्डिंगली कैंडिडेट को बहुत सारा डाउट है कि इतने टाइम बाद वैकेंसीज आ रही हैं, क्या वैकेंसी सिर्फ आपकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के अराउंड है? तो यहाँ पे वो भी मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ। यहाँ पे वैकेंसीज आपकी जो है वो फोर्टीन थाउजेंड प्लस है या आपकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड प्लस ही है, ठीक है, वो भी आपको बता रही हूँ। इसके लिए भी जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से ये जो वैकेंसीज है यहाँ पे फीमेल एंड मेल दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन ही आपको अप्लाई यहाँ पे करना होगा। वैकेंसीज के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के लिए ये वैकेंसीज है। फी इसके लिए भी आपकी सेम ही है। और यहाँ पे सिलेक्शन की बात करें, आपको ध्यान रखना है यहाँ पे सबसे पहले आपका जो फोकस है सीबीटी पे होना चाहिए, बट सेम टाइम आपका फिजिकल पे भी होना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आपका सीबीटी एग्जाम होगा, क्योंकि आपको पता है आगे इलेक्शन है, ये वैकेंसी जो आ रही है ये क्लोज भी जल्दी होने वाली है इलेक्शन की वजह से, ठीक है, जो कि आपके लिए बेनिफिशियल ही है, ठीक है। यहाँ पे जैसे आपका सीबीटी एग्जाम पे फोकस है तो वहीं आपका फिजिकल पे भी होना चाहिए। कई बार कैंडिडेट सीबीटी क्लियर कर लेते हैं, फिजिकल नहीं क्लियर कर पाते, तो कुछ कुछ चीज़ें आपको खाने में भी अवॉइड करनी पड़ती है, उसके लिए मैं आपके लिए अलग वीडियो भी लेके आऊँगी, ठीक है। तो उसके बाद आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, देन आपका मेडिकल होने वाला है। इसके लिए एग्जाम पैटर्न की बात करें, देखिए अर्थमेटिक स्किल से रिलेटेड आपके thirty five question thirty five marks के यहाँ पे रह रहे हैं। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से रिलेटेड भी thirty five question thirty five marks के, देन आपके जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड आपके फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स के रहने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये टोटल जो हो जाते हैं आपके वन ट्वेंटी क्वेश्चन हो जाते हैं वन ट्वेंटी मार्क्स के, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें सैलरी आपकी अलग अलग यहाँ पे रहने वाली है। Age minimum eighteen maximum twenty five plus आपको रिलैक्सेशन मिल रहा है। इसके लिए भी ऑनलाइन एप्लीकेशन ही इन्वाइट की जाती है। अब यहाँ पे मैंने आपको पहले पांच नोटिफिकेशन बताया है, पहले मैं आपको इसके बारे में बता देती हूँ इसमें वैकेंसीज कितनी रह रही है, देन यही पे आपको बता दूंगी सिक्स नोटिफिकेशन के बारे में। अब देखिए आरपीएफ की तरफ से जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के अराउंड वैकेंसीज वाला, तो मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे बता रही हूँ वैकेंसीज लेट आ रही हैं। यहाँ पे कम से कम अगर वैकेंसीज की भी मैं बात करूँ तो आपकी नाइन प्लस डेफिनेटली यहाँ होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ नहीं सोचने की वैकेंसीज कम है, वैकेंसीज कम भी हो आप में से हर कोई अप्लाई भी डेफिनेटली यहाँ पे करेगा। आपके जो फ्रेंड्स बोलेंगे कि यहाँ पे वैकेंसीज कम है, हम नहीं अप्लाई करने वाले, सबसे पहले वही अप्लाई करेंगे, आपको पता है, क्योंकि यहाँ पे हर कोई अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे अगर कंप्लीट नोटिफिकेशन आरपीएफ का जो आएगा, अगर उसमें वैकेंसीज कम होंगी भी तब भी ये वैकेंसीज आपकी इंक्रीज होने वाली है, क्योंकि आगे इलेक्शन है और काफ़ी टाइम से रिक्रूटमेंट नहीं आई है। बट जब पहले नोटिफिकेशन इसका आएगा भी तब भी मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे नाइन थाउजेंड के अराउंड डेफिनेटली आपकी वैकेंसीज कम से कम होने वाली है। मैक्सिमम आपको पता है ट्वेल्व थाउजेंड फोर्टीन थाउजेंड भी हो सकती है, ठीक है, वो डिपेंड करेगा। अब ये तो है पांचवा नोटिफिकेशन। छठवां जो नोटिफिकेशन है ना वो है आपका यहाँ पे पैरामेडिकल स्टाफ का, जिसके लिए अलग से नोटिफिकेशन रिलीज़ होता है रेलवे की तरफ से, जहाँ पे मेडिकल वाले कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसका भी नोटिफिकेशन हमें सिक्स्थ वाला देखने को मिलेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट आती है इन सारी वैकेंसीज के लिए कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, कैसे तैयारी करें, कैसे आपको स्टडी मटीरियल को डाउनलोड करना है। तो देखिए मैंने आपको ना यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में रेलवे की कैटेगरी का लिंक दिया है, वहाँ पर आपको सारे लिंक मिल जाएंगे। पहला आपको टीटीई का मिल जाएगा, सेकंड ग्रुप डी का, आरपीएफ का, जेई एसएससीई का, एएलपी का, ठीक है। उसके बाद आपको पैरामेडिकल स्टाफ का। हर लिंक पे क्लिक करके आप यहाँ पे सबसे पहले एग्जाम पैटर्न और जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है उसको रीड कर सकते हैं। सिलेबस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, सिलेबस को बेस बना के आपको यहाँ पे तैयारी करनी है। स्टडी मटेरियल आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, हर एक का मैंने आपको लिंक इसी के बीच में दिया है रिक्वायर्ड लिंक में, ठीक है, वहाँ जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब ये मत सोचना नोटिफिकेशन आएगा तब तैयारी करेंगे, क्योंकि नोटिफिकेशन एकदम से ही आएगा, मैंने आपको पहले भी क्लियर किया है। वैकेंसीज आपकी ये हंड्रेड एंड वन परसेंट है कि आ रही हैं, क्योंकि आपको पता है आगे इलेक्शन है, ठीक है। तो इसमें जो ज़्यादा कैंडिडेट वेट करते हैं वैकेंसीज की वो आपकी होती है एसएससी, रेलवे और पोस्ट ऑफिस की। तो ये नोटिफिकेशन आपके वन बाय वन आने ही आने हैं, ठीक है। तो आपको अपनी तैयारी में अभी लग जाना है, क्योंकि आप किसी भी के लिए अप्लाई करें, जैसे टेंथ लेवल की है, ठीक है, तो ऑलमोस्ट उसका आपका सिलेबस सेम ही है। तो अप्लाई आपको ज़रूर इसके लिए करना है। मेरी तरफ से कोई हेल्प चाहिए आपने कमेंट जरूर करना है, ताकि जो रेलवे का नेक्स्ट नोटिफिकेशन आएगा डिपार्टमेंट की तरफ से भी आएगा, उसकी वीडियो मैं आपके लिए सबसे पहले ले आऊँगी। तो आपने क्या करना है, अगर चैनल पे आप पहली बार आ रहे हैं, technical government job all over India को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। चलिए आज के लिए इतना ही, अब नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे हम नई इन्फॉर्मेशन के साथ, और हमारी ऑफिशियल साइट पे जरूर विजिट करना लेटेस्ट वैकेंसीज के लिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.